नाइट मैच इस यकीनन दिल्चस्प होते हैं और दोनों टीमों से आज एक शांदार खेल की अपेक्षा है सब का स्वागत है इस खूप सूरद मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौझूद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत कर तुरंथी बल्ले बाजी का निर्ने ले लिया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों के खिलारी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शानदार स्टेडियम में अमपाईज नई गेन के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए सब तयार इनिंग्स की पहली गेन के लिए ओ बल्ले का किनारा लगा अच्छा त्रोफील्डर का तेज़ और बिलकुल ठिकाने पे ये पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए वाइड थ्रोफ खेलारी द्वारा देखना होगा क्या गेन बाज शॉट पिछ गेन की कोशिश करेंगे इस पिछ पे और ये मैक्सिमम गेन जाएगी बाउंडरी के उपर से चक्के के लिए कमाल के बल्ले वाजी कुप सूरच शॉट गेन बाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा ये अच्छा शॉट गेन हवा में लेकिन बाउंडरी की दूसरी तरफ तगरा शॉट बल्ले के एक दम बीच से निकली अगेन खाँ The newest Rummy App on the Block with intuitive, engaging gameplay, a sleek design and an enhanced experience With your favorite tournaments and more झाल झाल खिलाडी जल्दी से बैक अप करने के लिए आये थे हर रन की एहमियत समझते हैं वह इससे कहते हैं अद्भुत कैच कैच अफ दू मैच की शेड़ी में इसे जरूर सामिल करना चाहिए चत्वराई से गेनबाजी कर रहे हैं गेनबाज बहुती लंबा और उन्चा शॉट लगाया है छे रन इतना असान नहीं है इस शॉट को एग्जेक्यूट करना बड़ा ही करीबी मामला लेकिन अंपायर ने दिया नौट आउट और वो अंपायर के डिसिजिजन से सहमत है स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनद उठा रहे है फील्डरों के बीच गैप ढूलने में कामियाब चार रन के लिए जब ये फुल फार्म में होते हैं गेन बाजों के च्छके छुड़ा देते हैं सुन्दर शौर गैप में सीधा चार रन के लिए टार वेटिंग अन रमियाथ रमी प्राइम आगया है पस्टर मैच मेकिंग गेंस के साथ वेर यू दो हाँ वेट वेट पर उपनेंस प्ले विन और विद्रॉ यूर मनी हासल प्री और आपले बाद अच्छे फॉम में दिख रहे हैं कमाल का शौर और यह गया लंबा चक्का क्या बड़िया खेला है कॉन्फिडेंट शॉट जबर्दस शॉट कोई नहीं रोख पाएगा इस गेंस को बाउंडरी जाने से जब ये फुल फॉम में होते हैं गेंद बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं वाह क्या कड़क शॉट मा रहा हैं गेंद बाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा सुन्दर शॉट गैप में सीधा चार रन के लिए बढ़िया फार्म में लग रहे है बल्लेबाज फील्डरों के बीच गैप ढूनने में काम्याब चार रन के लिए जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है खाफी नजदी की मामला लेकिन अंपायर ने दिया नौट आउट और वो अंपायर के डिसिजन से सहमत है गेंबाद अपने प्रिफ़र्ड एंड से गेंबाजी करते हुए और सटिक थ्रो की अपेक्षा थी यहाँ पे हवा में खेला है ये शौट लंबा शौट खेलने का प्रयास और गेंबाज सीधा फील्डर के हाथों में बल्लेबाज बेविलिन का लंबा रस्ता तैय करते हुए तारीफ करनी पड़ेगी गेंबाज की यहाँ पे अच्छे रिदम में लग रहे हैं ओ ये गेंब तो लगी होगी अजीब पॉजिशन में आ गए थे बल्लेबाज धीमी गेंब इस पिच पेक अच्छा विकल्प होगा शानदार शौट गेंब सीधी बाउंडरी लाइन की तरह जाती हुई क्या बल्लेबाज फिर इससे बाउंडरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं वाह क्या कड़क शॉट मारा है जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है करारा प्रहार बल्लेबाज का छे रण के लिए देखते हैं स्पिनर को इस स्पिच पर कितना परचिस मिलता है क्या शॉट लगा है फील्डर्स बने दर्शक स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनद उठा रहे हैं और याउट बहुती अच्छा कैच फील्डर के दर्वारा पविलिन के और जातुए बल्लेबाज बड़े हताश क्वालिटी गेन बाजी कप्तान की फील्ड प्लेस्मेंट भी काफी अच्छी रही है ये गेन उपर गई है पर ज्यादा दूर नहीं कोई फील्डर मौज नहीं वहाँ स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रिस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये तेज करा राश्चा चार रन के लिए क्या फूर टाइमिंग थी गेन बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा बहुती शानदार प्लेस्मेंट और शार रन मिलेंगे यहांपर बल्लेबाद अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं हवा में दे मारा है शानदार शार दिल खुष होगे यह शाद देखकर हवा में खेला है यह शाद आकरम कप्तानी स्लिप फील्डर लगाया है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में खोश नहीं गवाना चाहिए और यह गेंद हवा में मिल गया विकेट वह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली के रफ्तार है इनके पास अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बास को करारा शॉर्ट बल्ले बास को और यह छे रन हवा में खेला है यह शॉर्ट और आसानी से कैच लिया वहां मौजूद फील्डर ने पविलिन के और जातु हुए बल्ले बाद बड़े पाउर प्ले की समापती कप्तान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ट सर्कल के बाहर रख सकते हैं अच्छा शॉर्ट दो रन मिल सकते हैं यहां काफी मेहनत करनी पड़ी यह त्रो कलिक करने में बल्ल बल्ले का किनारा जरूर लगा वर गेन सीधा स्टंप्स में चत्वराई से गेन बाजी कर रहे हैं गेन बाज चार रन मौका मिला और कैशिं किया बल्ले बाज ने दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें नजाकत भरा ये शॉर्ट फास आउट फील्ड चार रन मिलेंगे जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है और ये मैक्सिमम गेन जाएगी बाउनरी के उपर से चक्खे के लिए स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनन्द उठा रहे है कमाल की बन्लेवाजी खूब सूरच शॉट कि बन्लेवाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं कि को बन्लेवाज के नारा लगा कि वह गेन सीधा स्टांप्स में लगी है बढ़िया थ्रोग हूँ लगी बन्लेवाज को वहाँ आशा करते हैं गंभीर ना हो हूँ शॉट को मिस्स किया और गेन सीधा बन्लेवाज की बॉड़ी पे लगी लॉंग लेग लग गया है शॉट बॉल की उमीद कर रहे होंगे बन्लेवाज क्या बढ़िया गेन थी बन्लेवाज संपर्खी नहीं कर पाए काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोरा आए तारीफ करनी पड़ेगी गेन बाज की यहाँ पे अच्छे रिदम में लग रहे हैं जबर्दशोर्ड बन्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेन गई सीधा हवाई यात्रा पर कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है हवा में गई है गेन वह इससे कहते हैं अबुद कैट कैच अफ दो मैच की श्रेड़ी में इसे जरूर शामिल करना चाहिए अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बास को बाल बाल बचे बल्ले बास बहतरीन गेन बाजी बल्ले बास जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे आसानी से केला एक रन के लिए करेंदाए शहान पहाँ झाल कर लिए की शखर के लिए धिटर क्शूरा थानिगा तेज कराना शोट चारन के लिए क्या खूब टाइमिंग थी जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेंद बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं बल्ले के बीच से निकला ये शॉर्ट क्राउड में जा गिरेगा क्या बढ़िया खेला है कॉन्फिडेंट शॉर्ट हवा में दे मारा है अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा प्लेशी प्रम्मी यल्ली अत्युत्तमावद रम्मियन आनन्दिसी उत्तमा आफर कड़न्दु पडएईडी रिजिस्टर माडी आमेले आनन्दिसी तेज गेन बाजी को खेलना फसंद करता है ये बल्ले बाज अपीर लेकिन अंपायर ने दिया नौट आउट और वो अंपायर के डिसिजन से सहमत है रुड़्ड़्ड़्स टीओं ये रुड़ रुंड़्ड आइए्टर वो सक्ती थी वांपर आसानी से केला एक रन के लिए अच्छा शॉट है ये बहुत ये अच्छा शॉट और गेंज सीधा सीमा रेका के बार बड़िया फार्म में लग रहे है बल्ले बाज कमाल का ये शॉट चौका मिलेगा कि अच्छा शॉट ये बार्म में लिए भी बार्म में लिए कि अच्छा कर दो भी बार्म में लिए गेंबाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा पूरी ताकत से खिला गया ये शौर और ये पूरे छे रन बल्ले बाज को बिलकुल आइडिया नहीं था उस गेंड को कैसे खेले बल्ले बाज पिछली गेंड पर बड़े अनुकमफर्टबल लगे और ये गेंड हवा में रजब का कैट बल्ले बाज है इसी फील्डिंग देखकर इस विकेट की तलाश थी इने कैटन काफी खुश गेंड बाज से अच्छी अक्यूरिसी दिखा रहे हैं गेंड बाज अपने स्पेल में ओ जबर्दस गेंड बाज यह इसी बोलिंग को खेलना नामुम्किन गेंड बाज अच्छी लेह में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं और यह आउट बल्ले बाज गेंड को जमीन पर नहीं रख पाए और कैट देख नाइस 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 बैठे फीलिंग तीम पूरी तरह से तयार लग रही है आँपर बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंड का सामना करने के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए कि सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा किसी भी फॉर्मेट में सिंगल और डबल सबसे महतुपूर होते हैं सिंगल लेकर बल्ले बास अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौझूद स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनंद उठा रहे हैं खराब फील्डिंग फील्डिंग का स्टर वेतर रखना होगा खिलाडियों को प्रण्पी आफ स्टर प्रण विकट्स झाल झाल जोग्यार कर्णाज़िद एक पाले इस अजया थे स्थारल झाल एक बेखाविस्टडेब इस आज़के लिजस्टब इंग एक नेज गेंग बेस्ट आज़कर प्रावंगे पस्टमे इंगेवर इने स्ट अछूड़ प्स। बैतर इन रानिंग बिट्वीन दो विकेर दोनों बल्लेबाजों के बीच आसानी से खेला है एक रन के लिए और सटिक थ्रो की अपेक्षा थी यहाँ पे अच्छा शॉड बस सिंगल ही मिलेगा सही जगा पे मौजूद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं सिंगल लेकर बल्लेबाज अच्छा स्ट्राइग रोटेशन कर रहे हैं किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुपूर होते हैं बहुत अच्छी रणिंग बिट्वें दो विकेट्स वाइड थ्रो खिलाडी द्वारा यह पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए यह थ्रो विकेट से दूर थी किसी फीलर को मौका नहीं वहाँ पर और गेन सीधा सीमा रेखा के बार 20,000 जीत गए वो भी पांच मिनट का लुडो गेम खिल के जूपी पे लुडो खिलो और बड़े कैश प्राइज देखा स्पिनार आये अटैक में बड़िया फॉर्म में लग रहे बल्ले बाज आसानी से दो रन मिल सकते हैं यहाँ बैटर इन ग्रानिंग बिट्वीन दो वेके दोनों बल्ले बाज उनके बीच आसानी से खेला एक रन के लिए आकरमक फील लगाए है कफ्तान ने अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा बड़िया बैक अप इसे कहते हैं गेम आवेरनेस बैटर इन ग्रानिंग बिट्वीन दो वेके दोनों बल्ले बाज उनके बीच सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं किसी भी फॉर्मेट में सिंगल और डबल्ल सबसे महतुपूर होते हैं अच्छा शॉर्ट दो रन मिल सकते हैं किसी भी फॉर्मेट में सिंगल और डबल्ल सबसे महतुपूर होते हैं बहुत सूंदर खूबसूरत शॉर्ट चार रन के लिए अरे भाई जब पैसा जीतना हो इतना असान अब थेज गेंद बाज अटैक में जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेंद बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं आसानी से केला एक रन के लिए मिड़ाफ पर फील्डर मौजूद बैतर इन रनिंग बिट्वीन दो विकेर दोनों बल्ले बाजों के बीच संदर्शार गप में सीधा चार रन के लिए सिंगल्स रोकने के दे पॉइंट फील्डर तैनाथ सिंगल्स रिज़ा में सीधा प्राइब की लिए सिंगल्स रोकने के लिए दो प्राइब की लिए सिंगल्स रोकने का विए लिए गेन बाज को अपनी लाइंग सठीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ सबर्दस्ट त्रो सीधा विकेट्स पे मारा है फाइन लेक पे कोई फिल्डर ने गेन बाजी आफस्टम के बार रखनी होगी अब अच्छा शॉर्ड बस सिंगल ही मिलेगा बैटर इन रानिंग बिट्विन दे विकेट दोनों बल्लेबाज उनके बीच कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है सिंगल लेकर बल्लेबाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है स्टम्स के बहुत करीब थी ये त्रो बढ़िया फील्डिंग जा पचीज में देदेगे है दी फिर रुगो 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 ले लो पचीज में दीवारी बहारी है आंची एक नमबर स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से बरा हुआ है और क्रिकेट का अनद उठा रहे है काफी मेहनद करनी पड़ी ये त्रो कलेक करने में आसानी से केला एक रन के लिए किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा बड़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब सिंगल्स लेकर बल्ले बाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है जब्रोज अच्छा श्राइक रहे हैं इस जब्रोज बाद अम बताते हैं ब्रोकर साथ डील फाइनल कर जाते हैं कोजी है ना किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुपूर होते हैं अच्छा शाट पर सीधा फील्डर के हाथों में पल्लेबास कनेक नहीं कर पाए बोल्ड और ये गेंदबास अपनी अंदाज में सेलिबरेट करते हुए कहना होगा कि यहाँ पर शॉर्ट सेलेक्शन वहतर हो सकता था चत्युराई से गेंदबास ही कर रहे हैं गेंदबास आसानी से केला एक रन के लिए किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा बेटर इन रनिंग बिट्विन दो विकेर दोनों बल्लेबास उनके बीच फील्डर मौजुद नहीं है इस दिशा में रन जरूर मिलेंगे बल्लेबास को खूपसूरत फ्रो बिल्कुल स्टम्स के उपर सिंगल लेकर बल्लेबास अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं रमी कलचर इस इंडियास मोस् ट्रस्टेड रमी ब्लैकपॉप ब्लेइं रमी आन रमी कलचर इस अप्सुलूटली स्ट्रेस पी इस अ स्पिनर वापस आए है गेन बाजी के लिए एक्स्ट्रा कवर पर फिल्डर तो अपने जो कवर ड्राइवस हैं उनको जरा संबाल के खेलना होगा आसानी से खेला है एक रन के लिए झाल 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 सिंगल्स रोकने के दे पॉइंट फील्डर तैनाथ अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा लॉइंट लग लग गया है शॉट बॉल की उमीद कर रहे होंगे बलेबाज काफी सरलता से खेला था ये शॉट पर सीधा फील्डर के पास गेनबाज अपने प्रिफ़र्ड एंसे गेनबाजी करते हुए सिंगल लेकर बलेबाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है बहतर इंग रनिंग बेट्विन देविके दोनों बलेबाज उंके बीच बलेबाज के फुट वर्ट पे सवाल उठाते हुए गेनबाजी बहुत ही बढ़िया बहुत अच्छी रनिंग बेट्विन देविकेट्स आज भी लेट नाइट काम कर रहा है मम्मी इस ताल प्रमोशन पक्का मम सेज हाई स्पिन गेजमाज वापस आते हुए किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं अच्छा शाट पर सीधा फील्डर के हाथों में आसानी से खेला एक रन के लिए सीधा फील्डर के पास खेल दिया है गैप ढूने में असमर्द और सटिक थ्रो की अपेक्षा थी यहाँ पे इधर से जाना अच्छा है अंदर वाला बढ़िया खेला आसानी से दोरान मिल सकते हैं बैठर इन रनिंग बिट्विन दो वेके दोनों बल्लेबादों के बीच अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा काफी मेहनत करनी पड़ी यह त्रो कलिक करने में बढ़ियों के निए वापसाते हुए यह लोगी फाय स्टिक्स रमी पायम बिंस यू थे फंड बेक्ट प्रीज कर्यू रहां आजकु जी तो लाखो नहीं। वेस्ट आजग तो आप सकते वन्हाल, अई तो चौच दिखू अच्ट अजू बश्यू रहाँ अच्छड़ा कुछ. अग्लोड आट